नमस्कार, द एंगल में आप सभी का स्वागत है। इस वक्त की अहम खबरें लेकर मैं हूँ आपके साथ नीतू शर्मा। सबसे पहले नजर डालेंगे सुर्खियों पर। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को अस्पताल से मिली छुट्टी, रिएक्शन और बुखार होने के बाद एम्स में हुए थे भर्ती। भारत में तेजी से बढ़ रही कोरोना मरीजों की संख्या, आंकड़ा हुआ सत्तर हजार के पार। राजस्थान में उदयपुर बना एपिक सेंटर, अब तक 115 लोगों की हुई मौत। प्रदेश सहित जयपुर में सादगी से मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय नर्सेज दिवस, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ट्वीट कर दी बधाई। और राजस्थान बॉर्डर पर अटके प्रवासी लोगों का मामला पहुँचा कोर्ट में, हाईकोर्ट ने राज्य सरकार से मांगा जवाब, अगली सुनवाई शुक्रवार को। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने एशियाई अमेरिकी रिपोर्टर के साथ कोरोना वायरस को लेकर हुई बहस के बाद अचानक अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस को समाप्त कर दिया। सीबीएस न्यूज की रिपोर्टर वीजा जियांग ने ट्रंप से सवाल किया कि वह क्यों लगातार इस बात पर जोर दे रहे हैं कि अमेरिका अन्य देशों के मुकाबले वायरस की टेस्टिंग में बेहतर कर रहा है। रिपोर्टर ने पूछा कि यह क्यों मायने रखता है, यह वैश्विक प्रतिस्पर्धा क्यों, जबकि हम देख रहे हैं कि हर रोज अमेरिकी अपना जीवन गंवा रहे हैं। ट्रंप ने इसके जवाब में कहा कि दुनिया में हर जगह लोग अपनी जान गंवा रहे हैं और यह सवाल आपको चीन से पूछना चाहिए, मुझसे ये मत पूछिए, चीन से ये सवाल पूछिए। ओके। जियांग उनसे अपने सवाल का जवाब मांगती रही तो ट्रंप ने एकाएक प्रेस कॉन्फ्रेंस को खत्म कर दिया और व्हाइट हाउस में चले गए। एम्स में भर्ती पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। पूर्व प्रधानमंत्री की चिकित्सा जांच की गई और इसके बाद डॉक्टरों ने उन्हें अस्पताल से छुट्टी देने का निर्णय लिया। नई दवा के कारण रिएक्शन और बुखार होने के बाद सत्तासी वर्षीय सिंह को रविवार रात एम्स में भर्ती कराया गया था। उन्होंने बताया कि सिंह की कई तरह की जांच की गई थी। एक सूत्र ने कहा था कि कोरोना वायरस के संक्रमण की जांच के लिए पूर्व पीएम का नमूना लिया गया था और उसकी रिपोर्ट में संक्रमण की पुष्टि नहीं हुई है। पहले सिंह को एम्स के कार्डियो थोरेसिक यूनिट सघन चिकित्सा कक्षा में चिकित्सकों की निगरानी में रखा गया था। बाद में उन्हें एम्स के कार्डियो न्यूरो टावर के प्राइवेट वार्ड में भेजा गया। कोरोना वायरस लॉकडाउन में 17 मई के बाद कितनी छूट मिलनी चाहिए और कितनी नहीं, इसको लेकर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने जनता से सुझाव मांगे हैं। केजरीवाल ने कहा कि जनता 15 मई तक सुझाव देकर बताए कि मेट्रो बस चलाई जाए या नहीं, स्कूल मार्केट को खोला जाए या नहीं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में केजरीवाल ने कहा कि 17 मई के बाद क्या करना चाहिए, प्रधानमंत्री मोदी ने इसकी चर्चा की थी। चर्चा के बाद पीएम मोदी ने पूछा कि कौन सा राज्य क्या चाहता है, कितनी ढील चाहते हैं। 15 तारीख तक सुझाव मांगे हैं, फिर केंद्र सरकार फैसला लेगी कि आगे क्या किया जाए। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि मैं दिल्ली के लोगों से सुझाव मांगना चाहता हूं कि क्या किया जाना चाहिए, लॉकडाउन में कितनी ढिलाई दी जानी चाहिए, बसें, मेट्रो, ऑटो, टैक्सी चालू होनी चाहिए या नहीं, स्कूल मार्केट खुलने चाहिए या नहीं, कारखाने खुलने चाहिए या नहीं। लोग सुझाव देकर बताएँ कि क्या खुले क्या नहीं।
केजरीवाल ने यह भी साफ किया कि सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क सख्ती के साथ जरूरी रहेंगे। केजरीवाल बोले कि हमें अपनी सेहत बनाकर रखनी है और साथ ही अर्थव्यवस्था की सेहत भी बनाकर रखनी है। कोरोना की रफ्तार देश में तेज हो गई है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार सत्तर हजार से अधिक मरीज सामने आ चुके हैं। बाईस हजार चार सौ पचपन मरीज ठीक हो चुके हैं, जबकि इस जानलेवा बीमारी के कारण दो हजार दो सौ तिरानवे से अधिक लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। महाराष्ट्र, गुजरात और राजधानी दिल्ली देश में कोरोना का हॉटस्पॉट बना हुआ है। महाराष्ट्र में कोरोना संक्रमितों की संख्या बाईस हजार को पार कर गई है। दक्षिण में तमिलनाडु में कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है। राजधानी जयपुर समेत प्रदेश भर में अंतर्राष्ट्रीय नर्सेज दिवस सादगी से मनाया गया। जयपुर में सवाई मानसिंह अस्पताल में नर्सेज ने फ्लोरेंस नाइटिंगेल के चित्र पर पुष्पांजलि अर्पित की। सोशल डिस्टेंस को ध्यान में रखते हुए सादगीपूर्ण आयोजन किया गया। फ्लोरेंस नाइटिंगेल के जन्म दिवस पर सवाई मानसिंह चिकित्सालय में चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर राजेश शर्मा और नर्सिंग अधीक्षक भूरामल मीना, प्रदेश अध्यक्ष नर्सेज राजेंद्र सिंह राणा, नर्सेज भर्ती 2018 संघर्ष समिति के प्रदेश संयोजक मनोज मीणा और सभी नर्सेज उपस्थित रहे। इस मौके पर कोरोना वॉरियर्स जिन्होंने कोरोना से लड़ते हुए अपने प्राण न्यौछावर कर दिए, उनको श्रद्धांजलि दी गई। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ट्वीट कर अंतर्राष्ट्रीय नर्सेज दिवस पर बधाई दी।
आज विश्व नर्सेज दिवस है। आज नर्सेज दिवस क्यों मनाया जाता है? क्योंकि नर्सेज की जन्मदात्री मिस फ्लोरेंस नाइटिंगेल के दो सौवां जन्मदिन है। उन्होंने क्रीमिया युद्ध में सबसे पहले जो घायल मरीज था उनकी एक माँ के रूप में सेवा की। 1820, 12 मई 1820 का उनका जन्म हुआ था और उनकी जन्म जयंती को पूरे विश्व में अंतर्राष्ट्रीय नर्सेज दिवस के रूप में मनाया जाता है। नर्स का एक अहम रोल होता है। जब एक मरीज हॉस्पिटल में एडमिशन लेता है, उस एडमिशन से लेकर उसके डिस्चार्ज तक की सारी औपचारिकता एक नर्स के हाथों में होती है। जब तक मरीज हॉस्पिटल में रहेगा, आएगा और जाएगा, तब से लेकर उसके जाने तक की प्रक्रिया सिर्फ नर्स का ही उससे अटैचमेंट होता है। उसके इमोशनल, उसको खुशी, नेगेटिव और पॉजिटिव खुशी सिर्फ एक नर्स दे सकती है। नर्स जिस प्रकार अपने बच्चे की केयर करती है, उसी प्रकार उस पेशेंट की नर्स केयर करती है। मैं इस अंतर्राष्ट्रीय नर्सेज दिवस पर, और हम सभी को गर्व है कि हम एक नर्स है, और मैं एक नर्स होने के नाते आप सभी से मैं अपील करना चाहता हूँ कि आप सभी घरों में रहें। अगर आप घरों में रहेंगे तो हमारा देश कोरोना मुक्त होगा और हम विश्व में एक मिसाल कायम कर सकेंगे। तो मैं आप सभी को नर्सेज दिवस की हार्दिक शुभकामना देना चाहता हूँ।
लॉकडाउन में अन्य राज्यों में फंसे रहने के बाद पैदल या अपने स्वयं के वाहन लेकर घर लौट रहे लोग बड़ी संख्या में विभिन्न कारणों से राजस्थान की सीमा पर अटक गए हैं। इन लोगों का मामला राजस्थान हाईकोर्ट में पहुँच गया। एक जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए हाईकोर्ट ने राजस्थान सरकार को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। मामले की अगली सुनवाई शुक्रवार को होगी। हरि सिंह राजपुरोहित ने अपने वकील मोती सिंह के माध्यम से एक जनहित याचिका दायर कर अन्य राज्यों से राजस्थान आ रहे श्रमिकों की समस्या समाधान करने का आग्रह किया। न्यायाधीश संगीत लोढ़ा की खंडपीठ के समक्ष याचिका में कहा गया कि निवेदन किया गया है, स्टेट पोर्टल पर रजिस्टर्ड 19 लाख प्रवासी लोगों की सुरक्षित घर वापसी के लिए चरणबद्ध योजना बनाकर त्वरित गति से उन्हें अपने घर पहुंचाए।
राजस्थान में कोरोना वायरस के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। शाम पाँच बजे तक अड़सठ नए केस सामने आए। इनमें उदयपुर में बत्तीस, जयपुर में बाईस, कोटा में पाँच, झुंझुनू में दो, पाली, चूरू, सीकर, अजमेर, चित्तौड़गढ़, हनुमानगढ़ और सीकर में एक एक संक्रमित मिला। साथ ही दो लोगों की मौत भी रिकॉर्ड की गई। वहीं राज्य में कुल संक्रमितों का आंकड़ा चार हजार छप्पन पहुंच गया। इनमें बीकानेर और जालोर में एक एक व्यक्ति की मौत हुई, जिसके बाद मौतों का कुल आंकड़ा 115 पहुंच गया। प्रदेश में संक्रमण के सबसे ज्यादा केस जयपुर में हैं। यहां अब तक एक हजार दो सौ तिहत्तर संक्रमित हैं। इसके अलावा जोधपुर में 933, कोटा में दो सौ चौंसठ, अजमेर में 233, उदयपुर में 214, टोंक में 142, चित्तौड़गढ़ में 142, झुंझुनू में 44, भीलवाड़ा में 43, बीकानेर में उनचालीस मरीज मिले हैं। कुछ बच्चे अपने माता-पिता के साथ अजमेर से झांसी उत्तर प्रदेश के लिए पैदल ही पलायन कर रहे हैं। जब इसकी सूचना जयपुर चाइल्ड लाइन एक शून्य नौ आठ को मिली तो चाइल्ड लाइन की समन्वयक जया शशि शर्मा अपनी टीम के सदस्य के साथ मौके पर पहुंची और उनकी समस्याएं पूछी, जिस पर उन्होंने बताया कि वे किशनगढ़ अजमेर से चल रहे हैं, हमारे प्रशासन ने कोई मदद नहीं की। यह लोग पताशी बनाने का कार्य करते थे। टीम ने सभी को मास्क वितरित किए एवं सैनिटाइजर किया। बाल आयोग की सदस्य वंदना व्यास और बाल कल्याण समिति सदस्य विजय शर्मा भी मौके पर पहुंची। सभी ने जिला प्रशासन को सूचित कर बच्चों, महिलाओं, पुरुषों को कानोता स्थित शेल्टर होम में भेजा गया, जहां से उनको जिला प्रशासन द्वारा सुरक्षित उनके घर भेजा जाएगा। ग्राम पंचायत रायथल के सरपंच प्रतिनिधि जसराज सिंह राजपुरोहित ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अस्पताल में भर्ती रायथल के घनश्याम से बातचीत की। जसराज सिंह राजपुरोहित ने तमिलनाडु के सेलम से और हुबली से प्रेम सिंह ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर अस्पताल में भर्ती रायथल गांव के घनश्याम से बात की और हालचाल जाना। गौरतलब है कि हाल ही में घनश्याम में कोरोना के लक्षण पाए गए थे और जांच के दौरान उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी और अभी जोधपुर में उनका इलाज चल रहा है। इसी बीच कुछ लोगों ने सोशल मीडिया पर यह गलत अफवाह फैला दी थी कि घनश्याम की कोरोना की वजह से मृत्यु हो गई है। ये जानकारी मिलते ही जसराज सिंह ने उनसे फोन करके हालचाल जाना और दिलासा देते हुए कहा कि आप जल्द ही ठीक हो जाओगे। सरपंच प्रतिनिधि जसराज सिंह ने कहा कि अगर किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत या परेशानी आती है तो वह तुरंत फोन करके मुझे सूचना दे। वह इसके अलावा ग्राम विकास अधिकारी हमीर खान ने कहा कि डाइट चार्ट के हिसाब से पौष्टिक भोजन, आइसोलेशन वार्ड में सफाई व्यवस्था, डॉक्टरों के व्यवहार में जानकारी ली। जोधपुर ग्रामीण पुलिस ने मादक पदार्थों की रोकथाम के लिए विशेष अभियान चला रखा है। पुलिस अधीक्षक राहुल बारहट ने बताया कि विशेष अभियान के दौरान पुलिस द्वारा गठित विशेष टीम और पुलिस थाना खेड़ापा थाना अधिकारी केसाराम ने सरहद हथुंडी में नाकाबंदी कर डोडा पोस्ट से भरी एक वरना कार की तलाशी ली गई, जिसमें अवैध डोडा पोस्ट बरामद कर तस्कर प्रेम कुमार निवासी रावणावास, रवि विश्नोई निवासी बिलाड़ा और भैराराम पुत्र छोगाराम निवासी कोकुंडा डांगियावास को दस्तयाब कर उनके कब्जे से 90 किलोग्राम अवैध डोडा पोस्ट बरामद कर लिया। इस बुलेटिन में ये थी अभी तक की खास खबरें। देखते रहिए द एंगल. नमस्कार।